कि नमस्कार दोस्तों मेडिय अपडेट्स चैनल में आप सबका स्वागत दोस्तों मैं आपके दोस्त फिर आजिरू आपके लिए एक नया टोपिक लेकर आज हम आपके बताएंगे कि हर रोज दो से तीन खजूर खाने से किस परकार आपका श्रीर पावर हॉस बन जाता है यह तिनी एनर्जी मिलती है कि आप जानकर डंग रह जाएंगे खजूर खाने से बहुत से रोकताम होती है यह एक बहुत ही लाबकारी फल है खजूर श्रीर की साथ धातों की पुष्टी करके श्रीर का फुलाद की तरह बनाने में सक्षम होता है खजूर ना किवल खाने में सुधिश्ट होता है परके सिहत के लिए भी बहुत फाइदे मन्द है खजूर आज का सब से प्राचीन खाद्य पदार्तों में से एक माना जाता है और अईरुवेद में भी इसके कई गुनों और फाइदों का वर्रन है तो आज हम आपको खजूर खाने के 10 जवर 10 फाइदे बताएंगे जिनने जानकर आप दंग रह जाएंगे तो आई ये जानते हैं दोस्तों उन फाइदों के बारे में कबज का मुखे कारण होता है आंत में खुश्की होना और खजूर आंतों की खुश्की को पूरी तरह से ख़तम करता है खजूर के द्वारा कबज को पूरी तरह खतम करने के लिए रोज सुबे दो से तीन खजूर को एक कटोरी ताजे पानी में डबो कर रख दीजिए और रात और तक रखा रहन दीजिए रात को सोते समय इन खजूरों को चबा चबा गर खा लीजिए यह प्रयोग आपने साथ से पंदर दिन तक लगदार करना है खजूर में सभी पोश्चित अत्तवत पाये ही जाती है इसके अत्रीक्त यह कैलोरी और गलुकोज को भी बहुत अच्छा स्थरो होता है जिसके कारण यह दुबले पतल लोगों में वजन बढ़ाने का काम कर सकता है वजन बढ़ाने का लाग उठाने के लिए 14 साल से अधिक उमर के लोग रोज पूरे दिन में 10 से 12 खजूर चबा चबा कर खाएं खजूर में श्रीर को तुरंत उर्जा देने की एक प्राकरतिक शक्ति होती है क्योंकि इसमें शुगर अधिक मात्राइं पाई जाती है यह शुगर गलुकोज और फ्रक्टोज दोना ही रोव में उपलब्द होती है इस कार्ण से जब भी श्रीर को अधिक उर्जा की जरूरत हो तो 2-3 खजूर खाकर उर्जा प्राप्तिक की जा सकती है श्रीर का नारी तंतर सबसे ज्यादा उल्चे वे तंतरों में समाना जाता है संपोर्ण श्रीर इंदरियों का मस्तिश्क के साथ संपर्क मुखिता नारी तंतर के द्वारा ही संभ़ होता है खजूर नारी तंतर का पनम मित्र से दोता है खजूर में उपलब्द पोटैश्यम नारी तंतर के लिए बहुत जरूरी है साथ ही साथ वियरक्त चाप को नियमित करता है और हिर्दे को भी मजबूत करता है खजूर में शरीर के लिए लाबकारी और शरीर दर असानी से सवज़कार किया जाना वा आईरन तत्व पाय जाता है इसले खून की कमी से परशान लोगों के लिए खजूर वास्ताओं में किसी वर्दान से कम नहीं है रक्त अलपतता के रोग्यों के लिए रोज दो बार दो दो खजूर खाना प्रयाप्त होता है प्रते दिन खजूर खाने से और साथ में दूद पीने से शरीर को भरपूर शक्ती मिलती है खजूर के सेवन से मरदाना ताक्त में विर्धी होती है दो खजूर को दूद में उबालकर खाने से और साथ में वही दूद पीने से शिरीर में शक्ति का संचार होता है हिर्दे रोगी यदि चार से प्माच खजूर रोज खाएं तो वह उनकी रक्त वाइनों में रक्त का संचार सरल होता है जिससे रख्थ संचार के अरोध में होने से हिर्दे रोख की भावना नश्ट हो जाती है अगर कान में दर्द है तो दो खजूर को जल में उबाल कर उसमें 2-3 ग्राम मेथी दाना का चूरण मिलाकर रोज खाने से मैलाओं का कमर का दर्द जल्द ही ठीक हो जाता है खजूर को काली मिर्च के चूरण के साथ दूद में बाल कर पीने से पुराना सूखा नजला ठीक होता है खजूर मिशरी मक्षन मिलाकर गर्व दूद का साथ खाने से सोखी खान से ठीक हो जाती है पांच साथ खजूर रात भर पाने में भीगो कर सुबह उसकी गुठिली इनकार कर गुद्दे को शायद खाने से लीवर और तिल्ली बढ़ने के रोग खत्म हो जाती है दोस्तो इसके साथ ही एक ज़ूरी जो ध्यान दोनों के बात है वो यह है कि खजूर बहुत ही मीठा होता है जिस कारण से यह शिरीर में खून में शुगर की स्तरकों एकदम से बढ़ाता है इसलिए मधूमा के रोगयों को खजूर का सेवन नहीं करना चाहिए तो दोस्तो यह देख जूर खाने के फाइदे आगे भी हम आपके लिए से महत्रपुन जानकारिया लेकर आते रहेंगे इसके लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और साथ में लगे हुए बैल आइकन को दोस्तो जूर दबा देना ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके अब अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए हर मिलते अगले वीडियो में नए टोपिक के साथ तब तक के लिए नमस्कार